हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। आज रियल फ्राइडे वाला गेम मार्केट में हुआ और ट्रेडर को लूटा गया। पहले मार्केट शार्प डाउन होता है यहां तक, और ये है दस बज के पैंतालीस मिनट का समय, और उसके बाद जो रिकवरी होती है 600 पॉइंट की निफ्टी की इस गिरावट के बाद, तो यानी गैप डाउन, गिरावट और रिकवरी, और वो भी पावरफुल। तो आखिर क्या है मामला, क्यों मैंने बोला लूटा गया, सब जानेंगे, बट एक सवाल करता हूं आपसे। सेबी कहती है वीकली एक्सपायरी हटा देते हैं, मार्जिन बढ़ा देते हैं, लॉट साइज इंक्रीज कर देते हैं, वोलेटिलिटी को कंट्रोल कर लेंगे जिससे रिटेलर को नुकसान नहीं होगा। लेकिन यहाँ तो हर चार दिन में हाई वोल्टेज ड्रामा हो रहा है जिससे रिटेलर को लॉस हो रहा है और सडन मार्केट अप या डाउन हो रहा है। सेबी उस पर क्या कहेगी? अब आप कहोगे आपने चार दिन क्यों बोला, तो ये आज का ड्रामा है और इससे पहले का ड्रामा यहाँ पर है, ये देख लो, ये दूसरा ड्रामा है। तो रिटेलर ही लूट रहे हैं ना। तो अब क्या हो गया है, मार्केट में लो वॉल्यूम होने के कारण, क्योंकि मार्केट का वॉल्यूम घटता जा रहा है, और वॉल्यूम घटने के कारण क्या हो रहा है कि जो बड़े प्लेयर हैं वो अपने हिसाब से गेम कर रहे हैं और छोटे प्लेयर अब अपनी नहीं चला पा रहे हैं। तो इस पे सेबी क्या कहेगी और आपका क्या मानना है, सच में रिटेल भाइयों को अब इस कंडीशन में नुकसान हो रहा है? कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं अपनी बात भी करूंगा। आईपीओ की किसी भी न्यूज़ के लिए ये देख लीजिए, हमारी टीम सुबह में तीन बजे जैसे ही ममता मशीनरी का आईपीओ आया हमारे टेलीग्राम में अपडेट कर दिया, और ऐसे बहतेरे अपडेट हैं जो टाइम टू टाइम होते रहते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम का चैनल ब्लू टिक वाला है, कोई फर्जी से मत जुड़िएगा, तो आपको ये सारी अपडेट मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी बजा लीजिएगा, क्योंकि वीडियो अपलोड होगी तो आपके मोबाइल पे भी घंटी बजेगी और एक भी वीडियो मिस नहीं होगा जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। और डीमेट अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं हमारे साथ। आपको सिखाने की जिम्मेदारी हमारी है, सेबी कहती है सीख कर ट्रेड कर, तो आपको कुछ लर्निंग वीडियो मिलेगी जिसे सीख कर आप फायदा ले सकते हैं। तो पहले समझते हैं कि सुबह में गैप डाउन क्यों हुआ और फिर आएंगे रिकवरी पर। तो देखिए, सुबह में तो भैया हाहाकार मच चुका था, क्योंकि सेंसेक्स 1200 पॉइंट तक गिर चुका था और निफ्टी 50 भी 24,200 के नीचे तक आ चुका था, यानी फुल प्रेशर था। और उस फुल प्रेशर में जो सबसे बड़ा विलेन था मार्केट को गिराने वाला, वो था निफ्टी मेटल इंडेक्स। ठीक है, ढाई परसेंट से ज्यादा गिरा था। SAIL, JSW steel, Tata steel, Hind copper, NMDC जैसी कंपनी तीन से छह परसेंट तक गिर चुके थे। और मेटल स्टॉक में बिकवाली का कनेक्शन था चाइना से। अब कहेंगे चाइना मेटल स्टॉक ये क्या चक्कर है, इसको समझ लीजिए। देखिए, चीन में क्या हुआ था, इकोनॉमी को सुधारने के लिए राहत पैकेज का वादा किया गया, लेकिन ज्यादा जानकारी नहीं दी गई। और गुरुवार को यानी थर्सडे को चीन ने अपनी हाई लेवल इकोनॉमिक मीटिंग में विकास को बढ़ावा देने के लिए योजनाओं पर जोर भी दी। लेकिन पता गेम क्या हुआ, कोई ठोस जानकारी, कोई क्लियर बात इन्होंने बताई नहीं, तो भैया इन्वेस्टर जाए तो जाए कहाँ। लगा भैया ये तो गोलमाल है। और पता है ये गोलमाल मुझे पर्सनली क्यों हुआ है, मैं आपको बता दूं। चाइना वाले भी इंतजार कर रहे हैं, ट्रंप बाबू गद्दी पर बैठे हैं, ट्रंप बाबू गद्दी पर बैठे हैं, वो क्या-क्या अनाउंसमेंट करेंगे, उस अनाउंसमेंट से बचने के लिए मुझे क्या-क्या करना है, वो इस तरीके से इंतजार में होंगे जिससे कि मैं ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर सकूं। और वो ये देख रहे हैं कि मैंने अभी इससे ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दिया तो ट्रंप बाबू उस हिसाब से आके अपना गेम खेलेंगे, तो फिर मुझे एक और अनाउंसमेंट करना पड़ेगा। और यही गेम से बचने के लिए चाइना क्या कर रहा है, हिडन गेम खेल रहा है, ऐसा मेरा मानना है। आपका अगर मानना हो तो कमेंट में बता के वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं दूसरे ट्रेडर से आगे रहना और इस तरह के वोलेटिलिटी से बचना, खुद को सीख कर आगे बढ़ाना, तो सिर्फ सात सौ निन्यानवे रुपये में आप यूट्यूब मेंबरशिप या इलीट मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। और गुड न्यूज़ ये है कि अब हमारा मोबाइल ऐप iOS पे भी आ गया है मुकुल अग्रवाल नाम से, तो जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए और फायदा लीजिए और यूट्यूब मेंबरशिप ज्वाइन कर कर आगे बढ़ते रहिए और सीखते रहिए। दूसरा क्या है, अमेरिका में महंगाई अनुमान से ज़्यादा रही। नवंबर पीपीआई यानी प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स महीने दर महीने आधार पर 0.2% फीसदी के अनुमान में 0.40% रहा। एनुअल बेसिस पर भी पीपीआई 3% रहा, जो कि 2.6% पे रहने का अनुमान था। और ये सब के चक्कर में डॉलर इंडेक्स 107 के ऊपर निकल गया, और जब डॉलर इंडेक्स 107 के ऊपर निकल जाता है तो Stock market नीचे आ जाता है, क्योंकि अब मामला फंस चुका है यूएस में रेट कट को लेकर। तो ये सारे एक दूसरे से गिने चुने सारी कहानियां थी जिसने क्या किया, मार्केट में प्रेशर क्रिएट किया और मार्केट में गिरावट आई। अब कहोगे ठीक गिरावट आई तो रिकवरी क्यों हो गई ये 600 पॉइंट की? यही है गेम रिटेलर को लूटने का, जो मेरा मानना है। अब आपका मानना है या नहीं मानना है, जो मैंने कहा था कि मैं कहूंगा। अब सेबी क्या कर रही है, रिटेलर के सारे डेटा को ओपन करे। रिटेलर ऐसे कर रहा है, रिटेलर वैसे कर रहा है, रिटेलर ऐसे लॉस में है, फलना चिलना ढिकना सब कर रही है। लेकिन क्या सेबी इस डेटा को ओपन कर रही है जिसके बारे में न जाने कितनी बार बात आई कि ये जो बड़े हेज फंड प्लेयर हैं, जो ये बड़े एच एन आई प्लेयर हैं, जो ऑप्शन में गेम कर रहे हैं, जिसके बारे में आती है कि ये कुछ लोग पैसा कमा रहे हैं, ये किस तरीके से पैसा कमा रहे हैं, और स्पेशली जो इतना बड़ा बिग मूवमेंट का गेम होता है उस बिग मूवमेंट के गेम में वो कितनी बार पार्टिसिपेट है और कौन सा हेज फंड सबसे एक्टिव है इस वाले मोमेंट में। और मेरा गारंटी मानना है कि अगर ये डेटा आउट हो जाए तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा और सब पता चल जाएगा कि किस तरीके से उल्टे। अब देखिए ये जैसे जैसे लगाम लगाई गई है, वॉल्यूम लो हुआ है, उसमें क्या हो गया, रिटेल भाई तो अब खेल नहीं सकते, उनके साथ टक्कर नहीं ले सकते, कहीं ना कहीं वो दिख रहा है। और वहां पे वो क्या कर रहे हैं, वो उस मैनिपुलेशन का फायदा ले रहे हैं, जो कि मुझे लगता है क्योंकि वो उनके लिए आसान है चीज़ों को घुमाना, और वहां पर ये हेज फंड लेकर जा रहे हैं। तो मेरी नज़र में नीचे से सुपर सॉलिड रिकवरी का बाकी कोई रीजन दूर दूर तक नहीं था, ठीक है। अगर टेक्निकल आपके में हो तो प्लीज आप कमेंट में बता सकते हैं, शायद मुझे आपसे सीखने को मिल जाए, क्योंकि हर दिन हर इंसान किसी से सीखता है। बट मेरा जो 20 साल का एक्सपीरियंस है मार्केट में, वो यही कहता है कि भैया यहाँ पर पूरा गेम हुआ है जिस पर सेबी को नज़र देनी चाहिए। अगर आप भी मानते हो कि हाँ तो कमेंट में बताइए कि सही में आप सही बोल रहे हो, ये कुछ ना कुछ तो बड़ा गेम है जहां पर किया गया है। तो ये है कहानी यहाँ तक नीचे से ऊपर तक की, जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट वीक की कहानी क्या हो सकती है। तो नेक्स्ट वीक की कहानी होने के लिए कोई ज़्यादा तोप सिंह की कहानी नहीं है, और वो तोप सिंह की कहानी में बस ये है 24,860 का हाई ब्रेक होना निफ्टी में जरूरी है। अगर हम बैंक निफ्टी पे आते हैं तो बैंक निफ्टी में भी सॉलिड रिकवरी हुई है, लेकिन अगेन बैंक निफ्टी के लिए चौवन हज़ार का हाई और उसके अलावा चौवन हज़ार पाँच सौ का हाई, ये दो लेवल ब्रेक होना जरूरी है। अगर हम फिन निफ्टी में आए तो आप ये देखो कि ये ऊपर का जो पूरा लेवल है मुझे बड़ा मस्त लग रहा है, पच्चीस हजार के करीब का यहाँ का और पच्चीस हजार तीन सौ का, ये दो लेवल बड़े इंपॉर्टेंट है, जिसमें फिन निफ्टी से रिलेटेड स्टॉक पे नजर रखिएगा दोस्त, क्योंकि ये जो पैटर्न है Nifty Bank Nifty से भी ज्यादा खतरनाक बन रहा है, क्योंकि आप देखो निफ्टी में भी गिरावट हुई, ये एकदम पूरा बॉक्स पैटर्न में था। तो मुझे ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग लग रहा है, जो मुझे इंटरेस्टिंग लग रहा है साफ बता दिया, जिस पे आप नजर रख सकते हो अगले हफ्ते के लिए। तो ये थी मेरी सीधी स्पष्ट राय, जहां पर हम तो कहेंगे आज लोगों को लूटा गया, बाकी कोई कथा कहानी नहीं। गिरा क्यों वो रीजन आपको पता था, बट रिकवरी का मेरी नज़र में नहीं। अब आपको क्या करना है वो मैंने आपको बता दिया। Thank you so much, और वीडियो को शेयर कीजिए, प्यार दीजिए, मोहब्बत दीजिए। Thank you so much.